Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 12 जुलाई 2021 के हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, कोपा अमेरिका फुटबॉल खिताब 2021 के विजेता कौन है? यहाँ पे खिताब आपको करना है, ठीक है, बुक नहीं है, यहाँ पे होगा खिताब, ठीक है, जिसे आप प्राइज भी कह सकते हो। तो ये जीता है अर्जेंटीना के द्वारा। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। साथ में आपको जानना होगा, अर्जेंटीना ने ब्राजील को मरकाना स्टेडियम में खेले गए फाइनल में एक शून्य से पराजित कर 2021 का कोपा अमेरिका फुटबॉल खिताब जीत लिया है। वर्जिन गैलेक्टिक अंतरिक्ष कंपनी किस देश से संबंधित है? तो इस कंपनी का संबंध है अमेरिका से। Option D is the right answer. किस बहुपक्षीय संघ ने जैव विविधता पर एक सम्मेलन आयोजित किया है? तो यह सम्मेलन आयोजित किया गया है आसियान के द्वारा। यह प्रश्न हमारा अलाइड सर्विसेज की परीक्षा से प्रेरित है। भारतीय मूल के किस शतरंज खिलाड़ी ने दुनिया के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं? तो उनका नाम है अभिमन्यु मिश्रा। याद रखिएगा आप अभिमन्यु मिश्रा के बारे में, ये भारतीय मूल के शतरंज खिलाड़ी है तो दुनिया के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं। दिल्ली हिंदी अकादमी का उपाध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो याद रखिएगा सबानंद किरकिरे को बनाया गया है दिल्ली हिंदी अकादमी का उपाध्यक्ष Sabanand Kirkire. Global startup ecosystem index में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को इसमें बीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण और कल्याण विधेयक 2021 किस राज्य द्वारा पेश किया गया? तो इसे पेश किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा और इसमें कहा गया है कि जिनके दो से अधिक बच्चे होंगे उन्हें सरकारी नौकरी के लिए भी वो एलिजिबल नहीं होंगे। बहुत सी नवीनतम इंस्ट्रक्शंस वहाँ पे इसमें पेश की गई है। आने वाले समय में देखना दिलचस्प होगा कि उत्तर प्रदेश इसको किस तरह से इम्प्लीमेंट कर पाता है। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस कब मनाया जाता है? 10 जुलाई का दिन आपने याद रखना। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए यूनिक प्रश्न ही और डे से संबंधित एक प्रश्न जरूर हमें किसी न किसी एग्जाम में देखने को मिलता है मिलता है। तो ये प्रश्न थोड़ा यूनिक प्रश्न है, याद रखिएगा। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस 10 जुलाई को मनाया जाता है। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष अस्तित्व में आया था? उन्नीस सौ बहत्तर को आपने वन्य जीवन संरक्षण के साथ में जोड़ देना है। एचएस की परीक्षा के लिए यह प्रश्न महत्वपूर्ण है। वन विभाग अधिनियम किस वर्ष अस्तित्व में आया था? तो वन अधिकार अधिनियम की बात करें तो 2006 में अस्तित्व में आया था।
विश्व सोशल मीडिया दिवस कब मनाया जाता है? 30 जून का दिन याद रखिएगा, 30 जून को मनाया जाता है विश्व सोशल मीडिया दिवस। आगे हम डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश के बहुत ही महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में किन तीन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव प्रस्तावित है? अर्की, फतेहपुर, जुब्बल, कोटखाई को आपने याद रखना है। देखिए हाल ही में आप देख रहे होंगे अर्की से जो हमारे भूतपूर्व छह बार के मुख्यमंत्री थे वीरभद्र सिंह, उनका निधन हो गया, तो सोलन के अर्की से उन्होंने चुनाव लड़ा था। फतेहपुर से सुजान सिंह पठानिया का निधन हो गया था और जुब्बल कोटखाई से भी भारतीय जनता पार्टी के विधायक का निधन हो गया था। तो तीन सीट्स खाली चल रही है। इसमें से जुब्बल कोटखाई में से नरेंद्र बरागटा जी थे। और इसके अलावा देखिए मंडी संसदीय क्षेत्र में भी सीट वैकेंट चल रही है। सांसद राम स्वरूप शर्मा के निधन के बाद यहाँ पर भी चुनाव प्रस्तावित है। हिमाचल प्रदेश में किस संसदीय क्षेत्र में उपचुनाव प्रस्तावित है? तो आप इसका उत्तर करेंगे मंडी संसदीय क्षेत्र। याद रखिएगा हमारे हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की चार सीटें हैं, राज्यसभा की बात करें तो तीन है। यदि आपसे पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश से कुल कितने सांसद चुने जाते हैं तो आप उसका उत्तर करेंगे सात, क्योंकि सांसद में दोनों श्रेणी के लोग आते हैं। हिमाचल प्रदेश विधानसभा <coughs> एक सदनीय विधानसभा है जिसमें 68 सीट्स है। सबसे ज़्यादा प्रतिनिधित्व हमारे कांगड़ा जिला से चुनकर आते हैं विधानसभा की यदि बात करें। वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर तथा वर्ष 2011 में हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या कितनी थी? तो याद रखिएगा चौंतीस दशमलव छः लाख जनसंख्या थी हमारी उन्नीस सौ इकहत्तर में और वर्ष 2011 में अठासठ पॉइंट छः लाख हो गई है। तो ये प्रश्न हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एच एस में इस तरह का प्रश्न एक बार पहले भी पूछा जा चुका है। स्टूडेंट्स, यदि आप हिमाचल प्रदेश के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, Elite Study कोर वेबसाइट को विजिट कीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण किताबें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये किताबें बहुत ही सावधानीपूर्वक और अनुभवी अध्यापकों के द्वारा लिखी गई है। वन रक्षक की नवीनतम किताब भी लॉन्च हो चुकी है, आप वेबसाइट में जाके उसे ऑर्डर कर सकते हैं। Elite Study कोर वेबसाइट को विजिट कीजिएगा। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.